आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। यदि x गुणा में एक आव्यूह जिसके अवयव हैं दो तीन प्लस y गुणा में एक आव्यूह जिसके अवयव हैं माइनस एक एक बराबर है एक दूसरे आव्यूह के जिसके अवयव हैं दस और पाँच हैं, तो x तथा y के मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, ये हमें आव्यूह में एक समीकरण दी गई है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम जो हमें समीकरण दी गई है वो लिख लेते हैं। X की गुणा हो रही है एक आव्यूह दो और तीन प्लस y की गुणा हो रही है एक दूसरे आव्यूह में जिसके अवयव है माइनस एक एक, ठीक है, और ये बराबर है एक तीसरे आव्यूह के जिसके अवयव हैं दस पाँच, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जब x की इस आव्यूह में गुणा हो रही है, इसका मतलब ये है कि x की गुणा इस आव्यूह के प्रत्येक अवयव में होगी, यानी x की गुणा दो में भी होगी और x की गुणा तीन में भी होगी। तो ऐसा करने से हमारे पास क्या मिलेगा, एक आव्यूह ही मिलेगा हमें, ठीक है। और उस आव्यूह के अवयव क्या-क्या होंगे बताइए। तो चलिए इसमें गुणा करते हैं। अब जब गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ से दो एक्स, क्योंकि x की दो में गुणा हुई तो दो, तो जब x की तीन में गुणा होगी तो यहाँ से आ जाएगा तीन एक्स, ठीक है। अब इसी तरह से y की भी इन दोनों अवयवों में गुणा होगी, तो करते हैं तो हमें एक आव्यूह मिलेगा जिसके अवयव क्या-क्या हो जाएंगे, y की माइनस एक में गुणा होगी तो माइनस का y आएगा और एक में गुणा होगी तो y आएगा, बराबर। एक ये तीसरा आव्यूह है हमारे पास जिसके अवयव हैं दस और पाँच, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब हमें इन दोनों आव्यूहों को जोड़ना है। तो दो आव्यूहों को जोड़ने का मतलब ये होता है कि जो उनके संगत अवयव हैं वो जुड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमें एक आव्यूह प्राप्त होगा जिसके अवयव क्या-क्या होंगे, देखिए दो एक्स में माइनस का y जुड़ेगा तो क्या आ जाएगा दो एक्स, और ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस आ जाएगा y, ठीक है। और तीन एक्स में क्या जुड़ेगा, y जुड़ेगा, तो ये क्या हो जाएगा तीन एक्स प्लस वाई हो जाएगा, और ये बराबर होगा जो हमें आव्यूह दिया है जिसके अवयव हैं दस और पाँच, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, ध्यान से देखिए ये वाला आव्यूह जो है इस आव्यूह के बराबर है। तो जब दो आव्यूह बराबर होते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि उनके संगत अवयव बराबर होंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, तुलना कर सकते हैं। संगत अवयव का मतलब ये है कि पहले आव्यूह का जो पहला अवयव है, ठीक है, वो दूसरे आव्यूह के पहले अवयव के बराबर होगा। इसका मतलब दो एक्स माइनस वाई किसके बराबर होगा, दस के बराबर होगा, ठीक है। और जो हमारा दूसरा अवयव है पहले आव्यूह का, ये वो दूसरे आव्यूह के दूसरे अवयव के बराबर होगा। इसका मतलब तीन एक्स प्लस वाई किसके बराबर होगा, पाँच के बराबर होगा। अब आप देख रहे हैं कि x और y में हमें दो समीकरण मिल गई हैं और दो ही चर हैं x और y, तो इनका अब हम मान ज्ञात कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर विलोपन विधि लगा के हल निकाल लूँगा, दोनों को मैं जोड़ दूँगा समीकरणों को, तो क्या होगा, y से y कट जाएगा और दो और तीन कितना हो जाएगा, पाँच एक्स हो जाएगा बराबर दस और पाँच कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद x बराबर कितना आ जाएगा, पाँच तिया पंद्रह यानी कि तीन आ गया। X का मान कितना आ गया, तीन आ गया। अब जो ये x का मान आया है वो मैं दोनों में से किसी भी समीकरण में रख दूंगा तो मुझे y का मान मिल जाएगा। तो देखिए दो गुणा में x, x का मान है तीन माइनस y, ये किसके बराबर है, दस के बराबर है। इसका मतलब दो तिया कितना हो जाएगा, छः माइनस वाई बराबर दस। तो मतलब y बराबर कितना हो जाएगा, y बराबर कितना होगा, छः माइनस दस होगा, ठीक है। तो y बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का चार आ जाएगा। Y बराबर कितना आ जाएगा, माइनस का चार, ठीक है। इसका मतलब हमें x और y दोनों के मान मिल चुके हैं। तो x बराबर तो होगा तीन कॉमा y बराबर क्या होगा, माइनस का चार, और यही हमारे प्रश्न का क्या होगा, उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।